Hello students, welcome back to my channel. मेरा नाम है Meena Malik और आपका मेरे YouTube channel study lover Meena पर स्वागत है। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो पहले मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन पर भी क्लिक करना बिल्कुल मत भूलें, जिससे आपको मेरी हर नई वीडियोज़ की नोटिफिकेशन मिलती रहेगी। तो जैसे कि लास्ट वीडियो में हमने टेंथ क्लास का जो NCERT मैथ है उसका हमने जो सेकंड चैप्टर है पॉलिनोमियल वो स्टार्ट किया था। साथ में हमने उसका इंट्रोडक्शन लिया था कि पॉलिनोमियल होता क्या है, उसको हम कैसे अंडरस्टैंड कर सकते हैं, और साथ में ही हमने उसके से रिलेटेड कुछ जो न्यूमेरिकल थे, एग्जाम्पल थे, वो भी डिस्कस किए थे। और हमने अपनी जो 2.1 थी जिसके अंदर सिर्फ एक ही हमारा न्यूमेरिकल था, उसके आगे छः पार्ट थे, वो डिस्कस कर लिए थे। तो हमने उस वीडियो में क्या पढ़ा था, उस वीडियो में हमने स्टडी किए थे कि हमारी जो पॉलिनोमियल होती है वो क्वाड्रेटिक हो सकती है, लीनियर हो सकती है और क्यूबिक हो सकती है। और उसके हमारे पास जो सॉल्यूशन, जिसको हम जीरोज़ ऑफ पॉलिनोमियल बोल रहे हैं, ठीक है, वो क्या होते हैं, सॉल्यूशन, या फिर हम बोल सकते हैं उसके रूट, ठीक है। तो जो उसके रूट होते हैं वो हमने कैलकुलेट, वो चेक किए थे कि मैक्सिमम कितने रूट पॉसिबल हो सकते हैं। जैसे कि हमने देखा था कि अगर हमारे पास क्यूबिक पॉलिनोमियल इक्वेशन है तो उसके हमारे पास मैक्सिमम जो सॉल्यूशन आएंगे या तो वन आएगा या टू आएगा या फिर थ्री आते हैं, ठीक है। तो वहाँ पे पॉसिबिलिटी होती है, वो डिपेंड करता है कि हमारे पास कैसी पॉलिनोमियल बन रही है और वो कैसा हमें ग्राफ देगी। और साथ में ही हमने वो ग्राफ्स भी डिस्कस किए थे कि हमारे पास कैसे कैसे ग्राफ होते हैं, इसके क्वाड्रेटिक के लिए कैसा हमारे पास कैसा ग्राफ आएगा, अगर वो उसके तीन रूट होंगे तो हमारे पास कैसा ग्राफ आएगा कि वो एक्स एक्सिस पे तीन पॉइंट्स पे कट करके जाएगा, जिससे हमें पता लगेगा कि हमारे पास कोई तीन पॉइंट उसके आएंगे, ठीक है। ऐसे ही हमने क्वाड्रेटिक और लीनियर इक्वेशन के भी देखे थे। तो अब हमें क्या करना है, अब हम नेक्स्ट डिस्कस करेंगे जो हमारी इक्वेशन होती है, पॉलिनोमियल होती है। तो जैसे कि मैंने लास्ट वीडियो में भी आपको बताया था कि जो हमारी इक्वेशन पॉलिनोमियल होती है वो कोफिशिएंट और वेरिएबल से मिलके बनी होती है, कोफिशिएंट प्लस वेरिएबल्स, ठीक है। तो वेरिएबल्स और कोफिशिएंट को जॉइंट करके मल्टीप्लिकेशन या फिर कोई भी ऑपरेशन लगा के मल्टीप्लिकेशन, डिवीजन या एडिशन, सब्ट्रैक्शन, ठीक है, तो वो ऑपरेशन लगा के हम क्या करते हैं, एक पॉलिनोमियल तैयार करते हैं। अब वो पॉलिनोमियल क्यूबिक भी हो सकती है, स्ट्रेट लाइन भी हो सकती है और हमारी क्वाड्रेटिक भी हो सकती है। तो अब हम यहाँ पे बात क्या कर रहे हैं कि हमारे जो जीरोज़ होते हैं, मीन्स जो सॉल्यूशन आते हैं उसको वहाँ पे जो रूट आती हैं हमारी एक्स की जो वैल्यूज़ हमें मिलती हैं, एक्स में ले रहे हैं हम पॉलिनोमियल या वाई में ले रहे हैं, ठीक है, तो जो हमारे रूट्स आते हैं उनका रिलेशन हमारे जो ये कोफिशिएंट होते हैं इनके साथ कैसे होता है। तो जैसे कि पहले हम क्या करते हैं, एक पॉलिनोमियल लिख लेते हैं। हमने क्या किया, यहाँ पे एक पॉलिनोमियल लिख लिया, ये मान लिया हमने two x plus three is equal to zero लिख लिया। अब यहाँ पे क्या पता लग रहा है कि हमारे पास कोफिशिएंट कौन कौन से हैं, ये और ये। ये हमारी क्या एक स्ट्रेट लाइन इक्वेशन है और स्ट्रेट लाइन इक्वेशन का हमें पता है ये ये इसकी जनरल इक्वेशन होती है, जनरल पॉलिनोमियल होती है। तो अब यहाँ इसका इसका अगर हम सॉल्यूशन निकाल लें तो इसका सॉल्यूशन हमारे पास क्या आता है, माइनस थ्री बाई टू। तो अब ये जो थ्री बाई टू आया है इसका हमारे जो कोफिशिएंट होते हैं इसके साथ क्या रिलेशन है वो अगर हमें चेक करना तो हम क्या कर सकते हैं। अब हमने क्या देखा, इसका solution minus three by two आया। कैसे आया थ्री बाई टू, ये थ्री हम उधर लेके गए इक्वल की सेकंड साइड, वहाँ से माइनस में हो गया ये। अब टू इधर मल्टीप्लाई में था तो ये उधर जाएगा तो डिवाइड में हो जाएगा। तो हमें इसका एक्स की जो वैल्यू मिली थी वो मिली थी माइनस थ्री बाई टू, और ये स्ट्रेट लाइन है तो यहाँ पे एक ही सॉल्यूशन पॉसिबल हो सकता है। तो अब यहाँ पे क्या किया हमने, जो ये माइनस थ्री बाई टू है अगर हम इसको देखें कि यहाँ पे क्या है, जो थ्री है हमारा वो कोफिशिएंट बी को रिप्रेजेंट कर रहा है और जो यहाँ पे टू है वो हमारे कोफिशिएंट ए को रिप्रेजेंट कर रहा है। तो हम इसको कैसे लिख सकते हैं, अगर हम जनरल फॉर्म जनरल जो हमारी पॉलिनोमियल है उसकी फॉर्म में लिखें कि जो हमारा यहाँ से x आया वो आया माइनस बी बाय ए के इक्वल, मीन्स हम ये बोल सकते हैं कि हमारे जो कोफिशिएंट होंगे वो हमारे रूट्स देंगे और उन्हीं की हेल्प से हम यहाँ से डायरेक्ट कैलकुलेट कर सकते हैं अगर हमें कोफिशिएंट की वैल्यू पता है तो। अब जैसे यहाँ पे हमने इसके केस में कर लिया, अगर हम यहाँ पे सेकंड एग्जाम्पल लें, सेकंड एग्जाम्पल कोई भी अगर हम लेते हैं यहाँ पे तो उसका अगर हम सोल्व करके देखें तो हमारे पास क्या आंसर आएगा। अगर मान लो हम यहाँ पे एक क्वाड्रेटिक इक्वेशन ले लेते हैं तो क्वाड्रेटिक इक्वेशन क्या है, two x square minus eight x plus six is equal to zero. अब यहाँ पे हमारे पास क्या क्या जो सॉल्यूशन है, अब LINEAR EQUATION के तो हमने ये देख लिए कि LINEAR EQUATION के तो जो हमारे कोफिशिएंट है वो कैसे इसके साथ रिलेट कर रहे हैं हमारे जीरोज़ के लिए, जीरोज़ बोल लो या फिर सॉल्यूशन बोल लो पॉलिनोमियल का, ठीक है, इनके साथ कैसे रिलेट कर रहे हैं। लेकिन अब हमें क्या करना है, क्वाड्रेटिक इक्वेशन में भी चेक करना पड़ेगा कि क्वाड्रेटिक अगर हमारे पास पॉलिनोमियल है तो उसके लिए हम कैसे कैलकुलेट करेंगे। तो पहले हमें क्या करना पड़ेगा, इसके फैक्टर्स बनाने आने चाहिए, ठीक है। तो हम पहले करेंगे factorization of quadratic polynomial by splitting the middle term. जो बीच वाली टर्म होती है इसको हम क्या करते हैं, स्प्लिट कर देते हैं और इसकी हेल्प से हम क्या करते हैं, हमारे सॉल्यूशंस कैलकुलेट करते हैं। तो अब ये हम अच्छे से ध्यान से समझेंगे इसको कि ये जो हम सॉल्यूशन कर रहे हैं वो हम कैसे करते हैं, ठीक है। और अगर आपको अभी तक आपने मेरी जो फर्स्ट वीडियो है वो नहीं देखी तो आप वो वीडियोस देख लीजिए, क्योंकि उससे आपको एक बेसिक जो पॉलिनोमियल के बारे में कि पॉलिनोमियल होता क्या है, पॉलिनोमियल को कैसे यूज़ किया जाता है, ठीक है, वो सारी बेसिक इन्फॉर्मेशन आपको फर्स्ट वीडियो में मिल जाएगी और आप उसको ज़रूर देखिएगा। और आपको उसका जो लिंक है वो आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, वहाँ पे लिखा होगा playlist of polynomial chapter two of tenth class. तो आप वहाँ से विजिट करोगे तो आपको वहाँ पे उसमें एक ही वीडियो मिलेगी, क्योंकि अभी तक हमने पॉलिनोमियल की सिर्फ एक ही वीडियो बनाई है, ठीक है। तो अब हम डिस्कस कर रहे थे कि हमारी जो पॉलिनोमियल है इसके जो हमारी क्वाड्रेटिक पॉलिनोमियल की बात कर रहे थे, तो इसके रूट पहले कैसे कैलकुलेट करेंगे। तो इसके पहले हम रूट कैलकुलेट करते हैं, तो इसको ध्यान से समझिएगा।
तो यहाँ पे जैसे हमारे पास ये हमारा ए है, ये बी और ये सी। अगर हम जनरल फॉर्म में लिखें तो हम लिख सकते हैं a x square plus b x plus c is equal to zero. तो अगर हमें यहाँ से निकालने हैं फैक्टर तो हमें क्या करना होता है, जो हमारा बीच वाला जो मिड हमारा कोफिशिएंट होता है जिसको हम बी बोल रहे हैं यहाँ पे, उसके हमें फैक्टर करने होते हैं। और वो फैक्टर किस बेस पे होते हैं, पहले हम क्या करेंगे, इसकी इसके साथ मल्टीप्लाई करवाएंगे, सिक्स की टू के साथ, ए इंटू सी लेंगे। तो हमने जब ए इंटू सी लिया तो हमारे पास कितना आया, ट्वेल्व। तो हमारे पास जो एट है इसके हमें ऐसे फैक्टर बनाने हैं जो क्या हो, जिनकी मल्टीप्लिकेशन तो हमारे पास ट्वेल्व आए और जो एडिशन है वो कितना आए, माइनस एट आए। ठीक है, जोड़ हमारा माइनस एट के इक्वल आना चाहिए और उनकी जो मल्टीप्लाई है वो कितना आनी चाहिए, ट्वेल्व आनी चाहिए। तो अगर ऐसा है तो यहाँ पे हम क्या करेंगे, जैसे अगर हम यहाँ पे देखें कि जो हमारे ट्वेल्व और माइनस एट आपस में कहाँ पे जॉइंट कर सकते हैं। अगर हम देखें एट के फैक्टर तो एट के फैक्टर हमारे पास फोर फोर हो सकते हैं, लेकिन फोर फोर जा तो सिक्सटीन होता है, तो ये तो पॉसिबल है नहीं। ठीक है, फिर उसके बाद हमारे पास यहाँ पे फाइव और थ्री हो सकता है, लेकिन फाइव थ्री जा हमारा फिफ्टीन होता है, वो भी यहाँ पे पॉसिबल नहीं है। ठीक है, तो हमारे पास क्या सॉल्यूशन बचा यहाँ पे सिक्स इंटू टू का, तो सिक्स टू जा यहाँ पे ट्वेल्व होगा और जब इनको दोनों को ऐड करते हैं अगर हम एट तो आ जाएगा, लेकिन माइनस का एट चाहिए हमें, तो माइनस करने के लिए हमें क्या करना पड़ेगा, इन दोनों को माइनस करना पड़ेगा। अगर हम एक को माइनस कर देते हैं, यहाँ पे माइनस सिक्स ले लिया हमने और टू को ऐसे कैसे रखा, तो यहाँ से हमारी मल्टीप्लिकेशन भी माइनस ट्वेल्व आएगी, ना कि ट्वेल्व। और जब हम हम इनको ऐड करेंगे तो यहाँ पे एक चीज़ पॉजिटिव है और एक चीज़ नेगेटिव है, तो ये दोनों माइनस होंगी। तो यहाँ पे जब इसमें से माइनस करेंगे तो हमारे पास माइनस फोर बचेगा, ना कि हमारे पास माइनस एट आएगा। तो इसलिए हमें क्या करना पड़ेगा, जो माइनस सिक्स है और माइनस टू, इन दोनों को अगर हम मल्टीप्लाई करवाएंगे तो माइनस, जब माइनस से मल्टीप्लाई करवाते हैं हमें ये, आपको ये साइन की जो मल्टीप्लिकेशन है ये तो पता ही होगी कि जब माइनस को माइनस से मल्टीप्लाई करवाएंगे तो हमें माइनस नहीं प्लस का मिलेगा, क्योंकि माइनस आपस में एक दूसरे के जो इफेक्ट है उसको कैंसिल आउट कर देंगे। ठीक है, तो यहाँ से आएगा हमारा प्लस ट्वेल्व मल्टीप्लाई, और अगर हम इनको जोड़ेंगे माइनस सिक्स माइनस टू तो माइनस एट ही मिलेगा। अगर सेम फीचर के जो हमारे पास ये कांस्टेंट होते हैं या नंबर होते हैं तो वो डायरेक्ट ऐड हो जाते हैं। जैसे यहाँ पे माइनस सिक्स और टू था, दोनों अलग अलग थे, एक माइनस का था एक प्लस का था, तो हमने क्या किया, इनको माइनस कर दिया। लेकिन यहाँ पे हमारे पास क्या है, दोनों नेगेटिव हैं, तो दोनों नेगेटिव हैं तो ये क्या होंगे, जुड़ेंगे, जुड़ेंगे तो जुड़ के क्या देंगे हमें, माइनस एट देंगे। ठीक है, तो ये तो हमने क्या किया, यहाँ पे फैक्टर निकाल ले हैं। अब फैक्टर्स मीन्स हमने इस जो ये टर्म है हमारी मिड टर्म, इसको स्प्लिट किया है अभी तो माइनस सिक्स और माइनस टू के पार्ट में। तो इसको कैसे लिखेंगे हम यहाँ पे, टू एक्स स्क्वेयर माइनस जो एट एक्स है हमारा, यहाँ पे हम लिखेंगे minus six x minus two x, क्योंकि जब हम दोनों को ऐड करेंगे दोबारा हमें एट एक्स ही मिलेगा। ठीक है, तो यहाँ से क्या आया हमारे पास, two x square minus six x minus two x plus six is equal to zero. अब हम क्या कर सकते हैं कि हमें क्या करना है, कुछ जो कॉमन टर्म है वो हमें बाहर निकालनी है यहाँ से। तो जो कॉमन टर्म्स हैं अगर उनको हमें बाहर निकालना है यहाँ पे तो कैसे कर सकते हैं। यहाँ पे देखिए यहाँ पे क्या है हमारे पास, यहाँ पे two into x into x है और यहाँ पे क्या है हमारे पास माइनस सिक्स एक्स है। तो इसके अंदर जो ये माइनस सिक्स एक्स है इसको हम लिख सकते हैं two into three into x. तो मीन्स टू एक्स यहाँ भी है और टू एक्स यहाँ भी है, तो हम यहाँ से टू एक्स कॉमन ले सकते हैं। और इस केस में अगर देखें यहाँ पे टू एक्स है लेकिन यहाँ पे कितना है थ्री इंटू टू है, तो यहाँ पे टू है तो यहाँ पे भी टू है, तो यहाँ से सिर्फ टू कॉमन ले सकते हैं। तो यहाँ पे अगर हम कॉमन लेंगे तो हमारे पास क्या बचेगा, टू एक्स हमने बाहर निकाल लिया और यहाँ पे बच गया हमारा ओनली एक्स, और यहाँ पे हम टू एक्स हमने बाहर निकाल लिया, यहाँ पे बच गया हमें हमारे पास ओनली थ्री, और थ्री भी कैसा माइनस का, तो यहाँ पे बच गया हमारे पास माइनस थ्री। अब उसके बाद अगर हम यहाँ सेकंड देखें तो यहाँ से सिर्फ टू कॉमन आएगा, तो टू हमने यहाँ पे कॉमन लिया। यहाँ पे हमें क्या चाहिए, यहाँ पे हमें सेम टर्म बचानी है, यहाँ पे जो कॉमन बचेगा वो सेम टर्म बचनी चाहिए, x माइनस थ्री बचना चाहिए। तो यहाँ पे x है लेकिन ये तो नेगेटिव है और ये यहाँ पे माइनस का चाहिए था, ये पॉजिटिव है, तो हम क्या करेंगे माइनस को बाहर ले लेंगे। जैसे कि हमें पता है माइनस को माइनस से मल्टीप्लाई करवाते हैं तब प्लस होता है, तो मीन्स यहाँ पे दो माइनस है हमारे पास और यहाँ पे भी माइनस है टर्म, तो हम क्या करेंगे एक माइनस टर्म बाहर ले लेंगे। तो यहाँ पर हमने माइनस टू बाहर ले लिया, तो यहाँ माइनस टू बाहर गया तो यहाँ पे क्या रह गया, यहाँ पे अकेला x रह गया, और यहाँ पे क्या रह गया, यहाँ पे एक माइनस चला गया तो एक माइनस रह गया, तो यहाँ पे लिखेंगे हम यहाँ माइनस थ्री। ठीक है, तो यहाँ पे हमारे पास क्या, जो इस टर्म में भी हमारे पास x माइनस थ्री कॉमन है और इस टर्म में भी x माइनस थ्री कॉमन है, तो हम यहाँ से बाहर निकाल लेंगे, x माइनस थ्री बाहर निकाल लिया और यहाँ से क्या बच गया टू एक्स माइनस टू। अब क्या करो, इसमें से भी टू बाहर आ सकता है, तो यहाँ से क्या बचेगा हमारे पास x minus three into two x minus one. ठीक है, ऐसे भी रख सकते हैं और अगर ऐसे ऐसे रखना हो तो ऐसे भी रख सकते हो और अगर ऐसे रखना हो तो ऐसे भी। अब हमारे पास दो रूट आ गए यहाँ पे, तो यहाँ पे पॉसिबल है कि हमारे इसके दो सॉल्यूशन होंगे। तो हम क्या करेंगे, वन बाय वन एक बार इस टर्म को जीरो के इक्वल पुट करेंगे, एक बार इसको जीरो के इक्वल पुट करेंगे। अब ये तो टू तो हमारा जीरो के इक्वल हो नहीं सकता, तो अगर हम यहाँ पे x माइनस थ्री को जीरो के इक्वल पुट करते हैं तो यहाँ से x की वैल्यू हमारी आएगी थ्री, और अगर हम यहाँ पे x को माइनस वन के इक्वल पुट करते, x माइनस वन को जीरो के इक्वल पुट करते हैं तो यहाँ से हमारी जो वैल्यू आएगी वो आएगी x is equal to one. ठीक है, तो अब हमारे पास जो रूट आए हैं, मीन्स जो जीरोज़ आए हैं क्वाड्रेटिक इक्वेशन के, एक हमारे पास आया है यहाँ पे थ्री और एक आया है हमारे पास यहाँ पे वन। तो अब हम क्या करें, काम क्या करना है हमें, हमें कंपेयर करने हैं हमारे कोफिशिएंट और वेरिएबल्स को, हमें रिलेशन चेक करना है। जैसे हमने LINEAR EQUATION में चेक कर लिया था वो तो डायरेक्ट ही पता लग गया था, ठीक है, लेकिन अगर यहाँ के केस में देखें तो यहाँ थोड़ा सा अलग है। ठीक है, तो अब यहाँ पे अगर हम इन दोनों कोफिशिएंट को यहाँ पे कंपेयर करें, जो हमारी जो कोफिशिएंट हैं, जैसे कोफिशिएंट हमारे पास ए क्या दे रखा है यहाँ पे टू, बी क्या है माइनस एट और सी क्या है सिक्स, और जो हमारे रूट आए हैं एक आया है हमारे पास थ्री और दूसरा आया है हमारे पास वन। तो अब हम अगर इन दोनों को कंपेयर करें तो कंपेयर करने के बाद हमें क्या मिला कि अगर हम क्या करें, जो हमारे ये जीरोज़ आए हैं इन दोनों को ऐड कर दें, तो ऐड करने के बाद कितना आया हमारे पास, यहाँ पे यहाँ पे हमारे पास आता है जो, अगर हम इन दोनों को ऐड कर दें तो हमारे पास फोर आया, ठीक है। और अगर हम इसको मल्टीप्लाई करवाएंगे तो यहाँ से हमारे पास थ्री आएगा, ठीक है। एक मल्टीप्लिकेशन करवा लिया और एक बार प्लस करवा लिया। तो अगर हम इस चीज़ को इससे कंपेयर करने की कोशिश करें तो कैसे आया होगा ये चीज़, अगर इन दोनों चीज़ों को इससे कंपेयर किया जाए तो ये चीज़ हमारी फोर कैसे आई कि जब हमने क्या किया, जो माइनस एट है उसको टू से डिवाइड कर दिया और वहाँ पे नेगेटिव भी कर दी वो टर्म। मीन्स हम ये बोल सकते हैं जो x है, x into x one into x two, means जो दोनों रूट का स्क्वायर है, मल्टीप्लाई है, सॉरी प्लस है ये हमारा x one plus x two, ठीक है, वो हमारा इक्वल आएगा किसके, minus of b by a के, ठीक है। तो अब यहाँ पे माइनस माइनस तो रख दिया हमने ऐसे कैसे, अब b की वैल्यू हमारी यहाँ पे क्या है, b की वैल्यू माइनस एट है तो हमने यहाँ पे माइनस एट रख दिया, और a की वैल्यू क्या है हमारी यहाँ पे टू, तो हमने यहाँ पे टू रख दिया। माइनस माइनस प्लस होते हैं तो यहाँ पे हमारे प्लस एट बाई टू। अब हम इसको इससे काट देंगे तो यहाँ टू टू जा टू फोर जा एट, तो यहाँ पे हमारे क्या आया फोर। तो हमने चेक कर लिया कि अगर हम क्या करें, जो दो रूट आते हैं अगर हम उन दोनों को मल्टीप्लाई ऐड ऐड करवाते हैं तो जो उनका एडिशन होता है वो इक्वल आता है हमारे माइनस बी बाई ए की, ठीक है। अब अगर हम क्या करें, जो हमारे ये रूट हैं इनकी मल्टीप्लिकेशन करवा देते हैं तो x one into x two करवाएंगे तो हमारे पास यहाँ पे कितना आया थ्री। तो अगर हम इससे कंपेयर करें तो यहाँ पे हमें क्या मिल जाता है कि जो सी बाई ए अगर हम करते हैं, सी बाई ए कर देते हैं तो अग यहाँ पे सिक्स बाई टू, तो यहाँ पे हमें क्या मिल गया थ्री। तो मीन्स यहाँ पे हमारे जो जो नंबर Of Zeroes हैं या फिर हम बोल सकते हैं जो हमारे रूट हैं उनका हमें रिलेशन पता लग गया हमारे जो क्वाड्रेटिक इक्वेशन के कोफिशिएंट हैं उनके साथ, कि इनके जो जो रिलेशन है वो क्या कैसा रिलेशन है। तो और कैसे, अब ये तो बोल दिया हमने कि ये क्वाड्रेटिक इक्वेशन है, वहाँ पे ए बी सी ये ऐसे कोफिशिएंट है, उनको ऐसे कंपेयर कर दिया। और किस फॉर्म में लिख सकते हैं हम इसको, अगर हम कोफिशिएंट की फॉर्म में लिखना चाहें तो हम क्या बोलेंगे यहाँ पे, यहाँ पे बोलेंगे कि जो सम है हमारा, सम ऑफ रूट्स, जो हमारे रूट्स हैं या फिर जीरोज़ हैं उनका जो सम है वो इक्वल आता है हमारे minus of coefficient of x by coefficient of x square. अब कंपेयर कर लो, यहाँ पे हमने किसके इक्वल लिखा था, माइनस बी बाय ए के। अब जो बी है वो हमारा कौन सा कोफिशिएंट है, बी हमारा एक्स का कोफिशिएंट है, एक्स टर्म का, ठीक है। तो बी हमारा किसका कोफिशिएंट है यहाँ पे, बी हमारा एक्स टर्म का कोफिशिएंट है, तो यहाँ इसलिए हमने यहाँ पे क्या लिखा, कोफिशिएंट ऑफ एक्स। अब जो यहाँ पे ए है वो क्या है हमारा एक्स स्क्वायर का कोफिशिएंट है, तो यहाँ पे हमने क्या लिखा, ए एक्स स्क्वेयर का, क्योंकि ए हमारा टू है तो ये टू है, तो ये हमारा किसका है, एक्स स्क्वेयर का कोफिशिएंट है। तो हम इसको ऐसे भी लिख सकते हैं और ऐसे भी लिख सकते हैं, ठीक है। और अगर हम यहाँ पे बात करें, ये हमने ऐसे क्यों लिखा, क्योंकि ज़रूरी नहीं है कि हम रिप्रेजेंटेशन ए बी सी की फॉर्म में ही दे, मे बी वहाँ पे हमने E F G H use कर रखा हो, या फिर और भी बहुत सारे हमारे पास अल्फ़ाबेट है, हम किसी भी फॉर्म में इसको यूटिलाइज़ कर सकते हैं, कोई भी हम यहाँ पे हमारा अल्फ़ाबेट यूज़ कर सकते हैं। अब उसके बाद था हमारे पास जो सेकंड था वो था प्रोडक्ट से, ठीक है। तो प्रोडक्ट ऑफ रूट्स या फिर प्रोडक्ट ऑफ जीरोज़ इक्वल आया था हमारा किसके, सी बाय ए के। अब तो जो सी है हमारा वो क्या है, जो हमारा थर्ड कांस्टेंट टर्म है वो उसके इक्वल थी, तो यहाँ पे हम लिखेंगे ये हमारी क्या है, कांस्टेंट टर्म, जो भी हमारी कांस्टेंट टर्म होगी, और उसके डिवाइड में अगर हम क्या करें, ए को कर दें, ए क्या था हमारा coefficient of x square, coefficient of x square, तो हमें यहाँ से क्या मिलेगा, प्रोडक्ट मिलेगा हमारे रूट्स का, ठीक है। तो ये था हमारा जो रिलेशन जो हमने यहाँ पे चेक कर लिया कि जो रिलेशनशिप होती है हमारी जीरोज़ की कोफिशिएंट ऑफ पॉलिनोमियल के साथ, वो हम कैसे फाइंड आउट कर सकते हैं। ऐसे ही हमारे पास बहुत सारे ऐसे एग्जाम्पल हैं जिनको हम इजीली कैलकुलेट कर सकते हैं। तो अगर हम यहाँ पे बात करें अब जो नेक्स्ट हमारी क्वाड्रेटिक इक्वेशन है वो है three x square plus five x minus two. अब पहले क्या कीजिए आप, जो हमने अभी क्वेश्चन किया है अगर आपको वो अच्छे से समझ में आया हो तो आप वीडियो को स्टॉप कीजिए, और जो अभी हमें ये नेक्स्ट जो हमारा एग्जाम्पल है यहाँ पे वो दे रखा है यहाँ पे three x square plus five x minus two. तो क्या कीजिए आप, पहले आप इसके रूट निकालिए और वीडियो को पॉज कर दीजिए, जिससे आप और बाद में क्या करना, वो जो आपके रूट आएंगे वो मेरे जो आंसर हैं जो मैं निकालूंगी यहाँ पे उससे मैच करके देखना। अगर आपको ये, आपके मैच कर जाते हैं तो इसका मतलब आप बिल्कुल ठीक अच्छे से समझ रहे हो और अच्छे से यहाँ से आपको अंडरस्टैंड हो रही है कि हम क्या डिस्कस करना चाह रहे हैं, ठीक है। तो अब हम यहाँ पे चलते हैं, जो इसके हमें रूट्स बनाने हैं, तो आपको अगर सेल्फ करना है तो आप इसको स्टॉप कर सकते हो, ठीक है। तो अब हमें ये क्या करना, फर्स्ट जो सबसे पहला काम है वो हमारा क्या काम है यहाँ पे कि जो हमारी मिड टर्म है उसको स्प्लिट करना है। और स्प्लिट किसके अकॉर्डिंग करना है कि इन दोनों की मल्टीप्लाई हमारी माइनस सिक्स बन रही है ना, तो माइनस सिक्स तो मल्टीप्लाई आनी चाहिए, लेकिन जो उसका प्लस है, जो मीन्स जोड़ है, तो यहाँ पे हमारा जो इनका सम आएगा, ठीक है, वो सम हमारा कितना आना चाहिए, फाइव आना चाहिए। तो अब हम यहाँ पे ऐसे फैक्टर करने की अगर कोशिश करें तो हमारे पास क्या फैक्टर बनते हैं, फाइव और फाइव के। तो यहाँ पे फाइव के हमारे पास फैक्टर बनते हैं वन और फोर बन सकता है, लेकिन वन और फोर का की मल्टीप्लिकेशन सिक्स नहीं आएगी, ठीक है। फिर हमारे पास उसके अलावा और हमारे पास क्या ऑप्शन है, वो है थ्री इंटू फाइव टू। तो थ्री इंटू टू का लेंगे हम तो थ्री इंटू टू सिक्स आ जाएगा, और यहाँ से अगर ऐड करेंगे तो फाइव भी आ जाएगा। लेकिन हमें मल्टीप्लिकेशन कैसी चाहिए, माइनस की चाहिए। तो यहाँ पे हमारे पास जो मल्टीप्लिकेशन आनी चाहिए वो माइनस का सिक्स आनी चाहिए, और जो सम आना चाहिए वो आना चाहिए प्लस का। तो अब इसके अलावा हमें क्या करना पड़ेगा, और भी जो हमारे अलग फैक्टर हैं वो हमें चेक करने पड़ेंगे, क्योंकि सिक्स के हमें यहाँ पे क्या हुआ, एडिशन तो फाइव मिल जाएगा, लेकिन यहाँ पे मल्टीप्लिकेशन तो हमारी पॉजिटिव आ रही है ना, नेगेटिव तो मिल नहीं रही। अगर हम इनमें से एक को नेगेटिव कर देते हैं तो फिर दिक्कत आ जाएगी यहाँ पे, क्योंकि फिर हमारा सम होगा जो वो माइनस हो जाएगा और वहाँ पे हमारे पास फाइव मिलने की बजाय हमें मिलेगा माइनस का वन। तो अब यहाँ पे जो हमारे फैक्टर बनेंगे वो हमारे बनेंगे सिक्स और वन। क्यों सिक्स और वन कैसे? क्योंकि वही सेटिस्फाई करेंगे इसको अच्छे से। तो तो अब यहाँ पे जैसे सिक्स और वन ले लिया हमने, तो अगर हम देखें यहाँ पे पहले हम क्या करेंगे, मल्टीप्लाई चेक करते हैं, तो हमें चाहिए माइनस का सिक्स, तो एक इनमें से नेगेटिव करनी पड़ेगी टर्म, तो हमने कर दिया माइनस वन इंटू सिक्स, तो यहाँ से माइनस सिक्स तो आ गया। लेकिन जब इनको हम ऐड करेंगे तो ऐड करने के बाद यहाँ पे क्या आया हमारे पास, जब हमने इनको ऐड किया, क्योंकि ये माइनस की टर्म है तो यहाँ से माइनस करना पड़ेगा इसको, एक पॉजिटिव है एक नेगेटिव है। अगर दोनों टर्म एक जैसी हो फिर तो जोड़ देते हैं, अगर एक टर्म अलग हो और दूसरी टर्म अलग हो और बीच में उनके प्लस का साइन हो, उसका मतलब वहाँ पे क्या करना होता है, फिर भी हमें माइनस ही करनी होती है, क्योंकि वो सेम टर्म्स नहीं होती, सेम साइन में नहीं होती, ठीक है। तो अब यहाँ पे हमने क्या किया, ये कर दिया हमने, हमारे पास कितना आया यहाँ पे फाइव, तो हमें क्या चाहिए था, फाइव एडिशन चाहिए था और जो मल्टीप्लिकेशन थी वो माइनस सिक्स चाहिए थी, तो बिल्कुल हमने जो इसके फैक्टर किए हैं वो बिल्कुल ओके हैं, ठीक है। तो अब हम यहाँ पे इसमें पुट कर देंगे इसको three x square plus six x minus x minus two, तो यहाँ से हमारे पास three into x into x है और यहाँ पे three into two into x है, ठीक है। तो यहाँ पे हम क्या कॉमन ले सकते हैं, थ्री एक्स थ्री एक्स, तो हमने यहाँ से क्या किया, थ्री एक्स कॉमन ले लिया, थ्री एक्स को यहाँ से कॉमन ले लिया तो यहाँ पे एक्स रह गया हमारे पास अकेला, और यहाँ से हम क्या करेंगे, यहाँ से थ्री एक्स कॉमन लेंगे तो सिर्फ टू बचेगा, तो यहाँ पे हमारे पास सिर्फ टू बचेगा। अब हमें जो सेकंड टर्म बचानी है वो भी सेम ही बचनी चाहिए, एक्स प्लस टू, तो यहाँ पे तो नेगेटिव है दोनों में, तो हम क्या करेंगे, माइनस का वन कॉमन ले लेंगे यहाँ पे, फिर हमारे पास क्या बचेगा, एक्स प्लस वन, क्योंकि यहाँ से भी हमारे पास एक्स प्लस टू, यहाँ से भी हमने माइनस कॉमन ले लिया, बाहर चला गया, और यहाँ से भी माइनस कॉमन आ गया। अब इन दोनों में एक्स प्लस टू कॉमन है तो ये टर्म हम बाहर रख लेंगे, तो यह टर्म हमने बाहर रख ली और यहाँ पे बच गया हमारे पास थ्री एक्स माइनस वन, ठीक है। तो अब हम इसके फैक्टर करें अगर, तो हमें क्या करना पड़ेगा, वन बाई वन दोनों टर्म को जीरो के इक्वल, पहले हम एक्स प्लस टू को अगर जीरो के इक्वल पुट करते हैं तो जब ये टू इधर आएगा माइनस की इस साइड में तो हमें मिलेगा x is equal to minus two, और इधर से जब हम क्या करें three x minus one is equal to zero रखेंगे तो ये जो माइनस का वन है ये उधर जाएगा तो पॉजिटिव हो जाएगा, क्योंकि इधर नेगेटिव है, तो यहाँ पे मिलेगा प्लस वन। फिर हमारा जो थ्री है यहाँ पे मल्टीप्लाई में है और ये दूसरी साइड में जाएगा तो ये डिवाइड में चला जाएगा, तो यहाँ से मिलेगा x is equal to one by three. तो हमारे पास जो अगर यहाँ पे देखें जो जीरोज़ आए हैं वो आए हैं माइनस टू और वन बाई थ्री, ये हमारी एक्स वन और एक्स टू की वैल्यू आई है। लेकिन अब हमें क्या करना है, इसका रिलेशन निकालना है हमारे किसके साथ, जो हमारे कोफिशिएंट थे उसके साथ कंपेयर करना है। निकालना तो निकाल तो हमने लिया था फर्स्ट वाले में भी, लेकिन यहाँ भी चेक करेंगे हम कि क्या हमने जो रिलेशन निकाला था वो ठीक है या नहीं है। तो हमने क्या किया, जो हमने सम निकाला था, जो सम था हमारे रूट्स का, सम ऑफ रूट्स या फिर जीरोज़, वो हमारा किसके इक्वल आया था, माइनस बी बाय ए के इक्वल आया था। तो यहाँ पे पहले हम ए और बी की वैल्यू रख देते हैं। ए हमारा थ्री है, बी हमारा फाइव है और सी हमारा यहाँ पे माइनस टू है। तो हमें क्या करना है, माइनस का साइन लगाना है और बी की वैल्यू पुट करनी है, और बी यहाँ पे हमारा प्लस का था और हमने ए की वैल्यू पुट करनी है, तो कितनी आई, माइनस फाइव बाई थ्री। तो ये तो हमारा सम आया रूट का, तो माइनस फाइव बाई थ्री के इक्वल आना चाहिए। तो अब हम क्या करेंगे, इन दोनों का सम भी करके देखेंगे। तो यहाँ से हम सम करके देखते हैं, तो यहाँ पे minus two plus one by three, तो जब इसका एलसीएम लेंगे तो थ्री आएगा और ये थ्री टू जा सिक्स प्लस वन, तो यहाँ से माइनस फाइव बाई थ्री ही बचा। ठीक है, तो ये तो जो हमने सम निकाला था ये हमने कोफिशिएंट यूज़ करके निकाला, लेकिन ये जो सम निकाला हमने ये रूट्स को यूज़ करके निकाला। तो सम ऑफ रूट्स हमारा माइनस फाइव बाई थ्री आया, कोफिशिएंट की हेल्प से भी हमने जो रिलेशन निकाला था उसकी हेल्प से भी माइनस फाइव बाई थ्री आया। तो इसका मतलब जो हमारा रिलेशन है वो बिल्कुल एग्जैक्ट आंसर दे रहा है ना हमें। ठीक है, अब अगर हम यहाँ पे बात करें नेक्स्ट, जो ये तो सम था, अब हमें बात करनी है प्रोडक्ट की, प्रोडक्ट ऑफ जीरोज़। तो जो प्रोडक्ट ऑफ जीरोज़ है वो हमारा किसके इक्वल है, सी बाय ए के, अकॉर्डिंग टू कोफिशिएंट। अगर यहाँ पे कोफिशिएंट पुट करें तो सी की वैल्यू माइनस टू है और ए की वैल्यू हमारी थ्री है, तो माइनस टू बाई थ्री आना चाहिए। अब अगर हम यहाँ पे जो प्रोडक्ट करें जीरोज़ का, जो जीरोज़ आए हैं उनका अगर मल्टीप्लाई करें तो minus two into one by three, तो minus two into one, one की मल्टीप्लाई तो किसी के साथ कर लो वही चीज़ बन जाती है, फाइव वन जा फाइव, सिक्स वन जा सिक्स, सेवन वन जा सेवन, तो यहाँ से टू वन जा टू, तो माइनस का टू बाई थ्री बनेगा। तो ये टर्म भी हमारी दोनों क्या आ गई, इक्वल आ गई। तो इसका मतलब हमें यहाँ से क्या पता लग गया कि जो हमने यहाँ पे रिलेशन निकाले थे वो बिल्कुल हमारे कैसे थे, करेक्ट रिलेशन थे। और अगर हम क्या करें, कोई भी क्वाड्रेटिक इक्वेशन लेते हैं, उसके रूट्स निकालते हैं, उनका सम ऑफ रूट हमारा माइनस बी बाई ए के इक्वल आएगा और जो प्रोडक्ट प्रोडक्ट आएगा वो हमारा सी बाई ए के इक्वल आएगा। तो ये था आज का हमारा relationship between the coefficient and the zeros. Means हमने क्या कैलकुलेट किया यहाँ पे, जो हमारी यहाँ कोफिशिएंट है और जो हमारे जीरोज़ हैं उनके बीच में यहाँ पे हमने रिलेशन कैलकुलेट कर लिया। ठीक है, तो आज के लिए इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। और अगर आपको मेरी वीडियोस अच्छी लगी तो प्लीज़ मेरी वीडियो को लाइक, शेयर और मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें और कमेंट बॉक्स में कमेंट करना बिल्कुल मत भूलें, जिससे मुझे भी पता लगता रहे कि आपको मेरी जो, जो मैं करवा रही हूँ, जो आप समझा रही हूँ, वो आपको अच्छे से समझ में आ रहा है या नहीं, या फिर मुझे कुछ मॉडिफिकेशन की ज़रूरत है। ठीक है, तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। नेक्स्ट वीडियो में हम इससे रिलेटेड ही जो हमारे एग्जाम्पल्स हैं वो डिस्कस करेंगे। तब तक के लिए all the best and bye bye. बने रहिए Study Lover Meena के साथ।